अस्सलाम वालेकुम। अॼु मां तव्हां सां शेयर कयां थी त सलवार में या ट्राउज़र में elastic कीअं विझे विझिजे। सलवार में और ट्राउज़र में किस तरह से elastic डालते हैं। ये एक सिली हुई शलवार है जो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट है, बस इसकी जो है मुझे बेल्ट में elastic डालनी है। ठीक है, ये सिबेल शलवार आहे जंहिंमें मां मूंखे elastic विझणी आहे। सभिनी खां पहिरियों त elastic पंहिंजे वेस्ट जे हिसाब सां मापे करे खणो, जितनी आपकी कमर है उस हिसाब से elastic नाप कर ले लें और जितना लूज़ जितना टाइट आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से। दूसरा ये कि मेरी जो ये बेल्ट है इस वक्त शलवार की, ये काफ़ी लंबी है। लंबी इसलिए है कि मेरे elastic का साइज़ जो है वो काफ़ी चौड़ा है, तो कपड़ा मुझे उस हिसाब से छोड़ना पड़ रहा है। ठीक है, सो elastic जी जेका साइज़ आहे उहा वेकरी आहे, इन करे मां बेल्ट डिघी खई आहे, छो त इन में इलाही सारो कपिड़ो जेको आहे उहो फोल्ड थींदो। तो सबसे पहले तो ये elastic के दो सिरे हम आपस में मिला लेंगे, इस तरह एक दूसरे के ऊपर रख के इसकी हम मजबूती से सिलाई कर लेंगे। ठीक है, हिन खे मां ॻंढे थी वठां, हिन जी सिलाई करणी आहे। ये ॾिसो, हीअ मां हिन जी सिलाई करे वरिती आहे। ये इस तरह से मैंने इसके ऊपर बखिए लगा के इसको फिक्स कर दिया है। ठीक है, उन खां पोइ असां खणंदासीं हाणे सलवार जो कपिड़ो। शलवार का कपड़ा ले लें। अच्छा, मैं हाथ से इसके ऊपर निशान लगा रही हूँ, मां हथ सां इन मथां निशान हणां थी कि जितना मुझे मोड़ना है मेरी elastic के हिसाब से, तो मैं इस तरह से हाथ से इसको अच्छी तरह से निशान लगा लूँगी। आप अगर इस तरह से नहीं कर सकते तो आप इस्त्री से भी लगा सकते। ठीक है, जेतिरो असांखे, असां सिंधीअ में चवंदा आहियूं उबदाणो, नेफा बोलते उर्दू में, तो जितना नेफा रखना है, जेतिरो उबदाणो रखणो आहे असांखे उनजो निशान हणणो पवंदो त जीअं असां खां घटि वधि न थिए ऐं असां पूरो ई इक्वल हिनखे मोड़े वञूं। ठीकु आहे, ऐं उन खां सवाइ जेकॾहिं हथ सां न करे सघो त इस्त्री करे सघो था। अगर आपको इस तरह से मुश्किल लगे तो आप इस्त्री से इसको निशान जो है वो थोड़ा पक्का कर लें ताकि उसमें कोई बाद में गड़बड़ ना हो। तो ये ऑलमोस्ट ये निशान जो है मेरा कंप्लीट हो चुका है, थोड़ा सा और रहता है अभी, तो ये मैं करके आपको दिखाती हूँ। इससे बस ये होगा कि जो है वो कम या ज़्यादा नहीं होगा, कपड़ा कहीं से कम मोड़ दिया कहीं से ज़्यादा मोड़ दिया, वो इक्वली हो जाएगा। ये देखिए, हाणे असां हिनखे खोलींदासीं भी ना, इसको देखो मैंने खोल लिया है तब भी इसके ऊपर आपको एक क्रीज नज़र आएगी, हे हिन जो निशान आहे। त हाणे सभिनी खां पहिरियों असां हिनखे रखंदासीं कपिड़े खे, सलवार खे या ट्राउज़र आहे तव्हांजो जेको बि आहे। धाॻो मुंहिंजो निकिरी वियो आहे, इहो विझी वठां पहिरियों।
हे ॾिसो, elastic असां रखंदासीं एक, ये देखिए इस तरह से आप इसको पकड़ें, एक साइड सीधी सीधी आप बेल्ट के ऊपर रख दें, ठीक है। और जो हमने निशान लगाया था, जो क्रीज हमने बनाई थी, उसको हम इसके ऊपर मोड़ लेंगे, ठीक है। जेको असां निशान ठाहियोसीं उनखे असां हिन जे मथां रखंदासीं, मोड़ींदासीं ऐं थोरो थोरो फोल्ड करे इसको फोल्ड भी करते जाएंगे। एक तो बड़ा सा निशान हमने लगाया था और एक छोटी सी किनारी हम अंदर की तरफ इसकी मोड़ लेंगे, ठीक है। सो हिकिड़ो त असां वॾो उहो निशान हयोसीं जेको, ऐं ॿियो असां जेको आहे उहा नंढड़ी किना-, किनारी हिकिड़ी हिन जी मोड़े ऐं हिनखे असां सिलाई करणु शुरू कंदासीं। सिलाई जब हम करेंगे तो इस तरह करेंगे कि elastic के ऊपर सिलाई ना आए, ठीक है। इस तरह से सीना है कि ये elastic के ऊपर इसकी सिलाई नहीं आनी चाहिए। ये हिस्सा बाहर है और अंदर हम इसको रख के एक हिस्से को और सिलाई शुरू कर देंगे। पूरो प्रोसेस मां तव्हांखे नथी ॾेखारियां, हे तव्हां ॾिसी सघंदव। हितां हे लूज़ आहे, हिन में elastic बिल्कुलु elastic जे मथां बखियो न अचे, ठीक है। ये कंप्लीट करके और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये ॾिसो मां तकरीबन, अ, हणी वई आहियां, ये लगा चुकी हूँ मैं, लेकिन आखिर में आके ऐसा भी होगा कि कपड़ा बहुत ज़्यादा है और elastic का स्पेस कम है, तो आप इस तरह करें कि इसकी थोड़ी चुन्नटें डाल दें, ऐसे इसको कपड़े को थोड़ा सा खिसका के एक तरफ कर लें ताकि elastic का ज़्यादा हिस्सा आपके सामने आ जाए और आप इसको, अ, आराम से सिलाई कर सकें। ये ॾिसो, ठीकु आहे। सो इहो मां तव्हांजे साम्हूं कयां थी। और भी देखिए इस तरह से चुन्नटें बनाते जाएं और फिनिशिंग के टाइम पे ये इस तरह से आपको करना है। मेरी मशीन में हो गई है कुछ गड़बड़, तो ये आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रही है, इसको मुझे लेकर जाना है, तो प्लीज़ इसको इग्नोर करें, बहुत शोर मचा रही है, ठीक है। आख़िर में ॾिसो हे सॼा असां हिक पासे कंदासीं चुण ऐं असां हिन जी बिल्कुलु सिधी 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 स्पेस असांखे मिली वेंदी सिलाई जे लाइ, असां सिलाई सो हाणे हिन जो विच वारो बखियो ईंदो। अब बीच में एक इसका आएगा एक सिलाई ताकि ये इधर उधर खिसके नहीं। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है, ये देखें, ये जो फ्रंट साइड है ना, ये जो चुन्नटों वाला होता है ये फ्रंट साइड होता है शलवार का। तो ये जितनी चुन्नटें हैं उस, उनको आप आगे की तरफ कर लें, उसको आगे की तरफ करके बैलेंस कर लें। ये देखें, ये सारी चुन्नटें मैंने फ्रंट पे कर ली हैं और इनको अच्छी तरह से बैलेंस कर लें। बैक साइड पे कम है कपड़ा चुन्नट में और फ्रंट साइड पे ज़्यादा है, ठीक है। इहा हिन जी तरकीब आहे त सॼा चुण अॻे पासे सेट कयो, फ्रंट की तरफ उनको बिल्कुल बैलेंस करके सेट करना है। ऐसा नहीं कि एक तरफ से ज़्यादा आ जाए दूसरे से कम आ जाए। हिनखे बैलेंस करिणो आहे, न त पोइ सलवार जेका पाइण में हुनजी बीहक सही न बीहंदी आहे। अच्छा, अब इसको हमने सेट कर लिया चुन्नटों को, कहीं से भी स्टार्ट करें, इसको बीच में रखें। अब बीच का बखिया लगाना है हमें, ठीक है। हाणे ॾिसजो हिनखे असांखे अॻियां बि छिकणो आहे, पोयां बि छिकणो आहे। ये जहाँ पे हम सिलाई कर रहे हैं इसको आगे से और पीछे से हम दोनों तरफ से खींच लेंगे। अब ये देखें कि आपको इस वक्त चुनटें नज़र आ रही हैं सारी, ठीक है। ये तव्हांखे चुण नज़र अचनि था, पर जॾहिं असां हिनखे छिकींदासीं त चुण नज़र न ईंदा। अभी तो चुनट नज़र आ रही है ना, तो जब हम इसको खींचेंगे ये देखें तो चुनट नहीं है, चुनट निकल गई। ये क्लियर कर दूं मैं फिर, ये ऐसे आगे पीछे से इसको खींच के सिलाई करें पूरे सेंटर में। यहाँ तक हो गया, फिर आगे और इसको फिर खींचेंगे। ये देखें कि इसकी चुन्नटें बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी जब हम इसको खींच रहे हैं। तो खींचते हुए सिलाई करनी है। अब ये कंप्लीट है, ये मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ। ये देखिए बैलेंस देखें चुन्नट का, फ्रंट साइड पे ज़्यादा और बैक साइड पे कम। वैसे भी जो हम टक्स भी लगाते हैं या जो हम चुन्नट डालते हैं तो बैक साइड पे कम होती है, फ्रंट पे ज़्यादा होती है, इस तरह से, ठीक है। सो ही आहे तरीको मुंहिंजो, ये मेरा तरीका है कि मैं किस तरह से elastic डालती हूँ ट्राउज़र में या शलवार में, और ये पहनने में बिल्कुल सही रहती है, इसमें कोई मसला नहीं होता, कोई शलवार टेढ़ी मेढ़ी या इधर उधर उसका पांचा नहीं होता। तो ये मेरा तरीका है। तो मुझे उम्मीद है कुछ समझ में आ गया होगा, जो मेरे लिए मुमकिन था वो मैंने शेयर कर दिया है क्योंकि इसकी डिमांड थी। सो हिन जी डिमांड हुई त असांखे ॿुधायो त तव्हां सलवार में या ट्राउज़र में बेल्ट कीअं हणंदा आहियो, त मां पंहिंजो तरीक़ो तव्हां सां शेयर कयो आहे। उम्मीद तव्हांखे सम्झ में आयो हूंदो। ख़ुशि हुजो, वरी कंहिं ॿी कम जी वीडियो सां मिलंदासीं इंशाअल्लाह।